आज के इस वीडियो के अंदर हम लोग बात करने वाले हैं आर्शियन केमिकल इंडस्ट्री के आईपीओ के रिव्यू के बारे में, अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, GMP क्या चल रहा है, सब्सक्रिप्शन कितना है और जितने भी एक्सपर्ट है उन सभी के रिव्यूज़ को जानेंगे। तो पहले हम लोग जो है पॉजिटिव फैक्टर्स की बात कर लेते हैं। तो देखिए ये जो कंपनी है specially chemical marine chemical manufacture के अंदर काम करती है, लीडिंग एक्सपोर्टर है ब्रोमीन इंडस्ट्रियल सॉल्ट और जो सल्फेट पोटाश होता है उसके अंदर, और इनके जो तीन प्रोडक्ट है उसके अंदर सबसे लीडिंग एक्सपोर्टर माना जाता है। तो देखिए गाइस यहाँ पे एक ये खुद एक जो है नीश कंपनी है स्पेशली केमिकल्स के अंदर, यानी कोई भी यहाँ पे जल्दी से इसके अंदर एंट्री नहीं लगा सकता, तो एक तरह से यहाँ पे एंट्री बैरियर भी है। साथ में अगर आप फाइनेंशियल 23 की अर्निंग्स देखेंगे तो उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे इनका जो इश्यू प्राइस है वो यहाँ पे रीजनेबल लग रहा है। 18 ग्लोबल कस्टमर है इनके पास में 13 कंट्रीज के अंदर, और कमोडिटी बेस्ड कंपनी है, तो जितनी भी कमोडिटी बेस्ड कंपनी होती है अधिकतर जितनी भी रिसेंटली जो आईपीओ निकले हैं उसमें लिस्टिंग गेन के यहाँ पे चांसेस बने हैं। गाइस नेगेटिव फैक्टर की बात करूँ तो इसका जो डेट है वो काफी ज्यादा हाई है और आईपीओ का जो पैसा है वो मिलने के बाद में भी रीपेमेंट जो करेंगे उसके बाद भी इनके पास में 300 करोड़ का यहाँ पे डेट बच जाता है। और वैल्यूएशन की बात करूँ उनके पीयर कंपैरिजन में तो ये भी थोड़ा बहुत यहाँ पे हाई देखने को मिल रहा है। अगर इसमें ग्रे मार्केट प्रीमियम की बात करूँ तो ये अच्छी बात ये आज सुबह ही यहाँ पे इसका ग्रे मार्केट प्रीमियम में थोड़ा सा जंप देखने को यहाँ पे मिला है। 21.13% का यहाँ पे जो लिस्टिंग गेन आप यहाँ पे एक्सपेक्ट कर सकते हैं फर्स्ट डे के ऊपर जो देखने को मिल रहा है। साथ में अगर मैं डिमांड की बात करूँ तो यहाँ पे फर्स्ट डे के ऊपर जो सब्सक्रिप्शन है वो 0.24x यहाँ पे सब्सक्राइब हो चुका है। जो रिटेल कैटेगरी है वो ऑलमोस्ट 80% यहाँ पे फिलअप हो चुकी है, अभी भी 20% बाकी है, लेकिन यहाँ पे सेकंड डे के ऊपर ऑब्वियसली बात है रिटेल कैटेगरी यहाँ पे ओवर सब्सक्राइब की कैटेगरी के अंदर जाने वाली है। बाकी अगर इसका मैं कंपेरिजन करूंगा 5 स्टार बिजनेस के साथ में तो आप देख सकते हैं स्क्रीन के सामने इस वाले आईपीओ को यहाँ पे ज्यादा रिस्पॉन्स मिल रहा है as compare to 5 star business. साथ में गाइस अगर मैं यहाँ पे एक्सपर्ट्स के रिव्यूज की बात करूँ तो मोस्टली ब्रोकर जो है इसको यहाँ पे अप्लाई करने के लिए स्ट्रॉन्ग यहाँ पे रिकमेंडेशन दे रहे हैं for the long term purpose. वहीं पे गाइस अगर मैं यूट्यूबर्स की बात करूँ तो यहाँ पे जयेश खत्री जी का कहना है ये लॉन्ग टर्म के लिए कंपनी बनी है। साथ में आपको थर्ड डे का यहाँ पे वेट करना चाहिए, फर्स्ट डे यहाँ पे आपको पार्टिसिपेट नहीं करना चाहिए। थर्ड डे आपको देखना है GMP क्या चल रहा है, सब्सक्रिप्शन यहाँ पे डिमांड वगैरह कितनी चल रही है। वहीं पे अनंत लाला जी भी, उन्होंने भी मन बना लिया है कि रिटेल कैटेगरी में वो डेफिनेटली अप्लाई करने वाले हैं, लेकिन जो एच एन आई कैटेगरी है उसके अंदर अप्लाई नहीं करेंगे क्योंकि अभी आईपीओ की बाढ़ आ चुकी है और कई सारे यहाँ पे अच्छे आईपीओ निकल के आने वाले हैं। साथ में कहीं जो जी बिजनेस न्यूज़ के अनिल सिंघवी जी जो एंकर है उन्होंने अभी तक कोई भी कमेंट नहीं किया है क्योंकि अभी इस कंपनी के जो मैनेजमेंट है वो इंटरव्यू के लिए यहाँ पे रेडी नहीं है, उन्होंने उससे बात नहीं की है, इसी कारण उन्होंने यहाँ पे कमेंट करने से मना कर दिया है। गाइस अगर मैं एक फाइनल यहाँ पे कंक्लूजन देना चाहूँ तो मैं आप लोगों को यही सजेस्ट करूंगा, यहाँ पे आपको थर्ड डे का वेट करना चाहिए, GMP क्या चल रहा है उस दिन, साथ में डिमांड के अंदर अगर क्यूआईबी यहाँ पे सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाते हैं, जैसे हमने पिछले कुछ आईपीओ में जो बेसिकली केमिकल्स कंपनी थी, स्पेशली स्पेशली केमिकल्स कंपनी थी, उसके अंदर क्यूआईबी जितना ज़्यादा पार्टिसिपेट करता है उतने ही ज़्यादा यहाँ पे लिस्टिंग गेन के चांसेस बनते हैं। तो अगर आप लिस्टिंग गेन सिर्फ कमाना चाहते हैं तो डेफिनेटली आपको थर्ड डे का वेट करना चाहिए और 12-1 बजे के आसपास आपको स्थिति देख के यहाँ पे आईपीओ के लिए अप्लाई करना चाहिए। तो guys hope you like this video, please join our Telegram channel for the live IPO updates. Thank you guys, thank you very much.